बिहार की दो राजनीतिक पार्टियां, एक nitish kumar की जनता दल यूनाइटेड तो दूसरी upendra kushwaha की रालोजद, दोनों में प्रतिस्पर्धा चल रही है इस बात को लेकर कि कौन पार्टी पहले राष्ट्रीय पार्टी का दर्जा प्राप्त करती है। हालांकि जदयू बीस साल से अधिक पुरानी पार्टी है और राष्ट्रीय लोक जनता दल जो upendra kushwaha की पार्टी है वो नवनिर्मित पार्टी है, लेकिन इसे लेकर अब कंपटीशन जो है वो देखने को मिल रहा है। देखिए, एक तरफ upendra kushwaha ने इसका ऐलान कर दिया है कि विरासत बचाओ नमन यात्रा जो बिहार में वो कर रहे हैं, जिसका दूसरा चरण पंद्रह मार्च से है, वो खत्म होने के बाद वो देश के अलग अलग राज्यों में भी निकलेंगे और राष्ट्रीय लोक जनता दल के लिए सदस्यता अभियान चलाएंगे। तो दूसरी तरफ जनता दल यूनाइटेड के राष्ट्रीय अध्यक्ष lalan singh ने यह ऐलान कर दिया कि अब उत्तर प्रदेश में जो पार्टी है उनकी जदयू, उसे लेकर सदस्यता अभियान चलाना है, जिसमें पांच लाख नए सदस्यों को उत्तर प्रदेश में जोड़ना है। जी हां, देखिए, लगभग दो दशक से जनता दल यूनाइटेड का नेतृत्व कर रहे मुख्यमंत्री nitish kumar ने पार्टी को राष्ट्रीय दर्जा दिलाने की कई बार कोशिश की है और इसके लिए उनकी पार्टी ने झारखंड, दिल्ली, नागालैंड, त्रिपुरा समेत कई राज्यों के विधानसभा चुनाव में अपने उम्मीदवार भी मैदान में उतारे थे, लेकिन nitish kumar की पार्टी को राष्ट्रीय पार्टी का दर्जा प्राप्त नहीं हो सका। नागालैंड का चुनाव परिणाम हमने देखा, अगर वहां पर छह प्रतिशत से अधिक वोट या पांच से अधिक सीटें nitish kumar की पार्टी जदयू जीत गई होती तो शायद nitish kumar की जनता दल यूनाइटेड आज राष्ट्रीय पार्टी का दर्जा प्राप्त कर चुकी होती, लेकिन ऐसा नहीं हुआ और जिसके चलते अब वो पार्टी जो है वो क्षेत्रीय ही पार्टी बनकर बनी हुई है। इसके अलावा जनता दल यूनाइटेड के राष्ट्रीय अध्यक्ष राजीव रंजन सिंह उर्फ lalan singh ने उत्तर प्रदेश जदयू के प्रदेश अध्यक्ष अनूप पटेल का जो इस्तीफा है वो स्वीकार कर लिया है और इसके बाद से ही उन्होंने ऐलान किया कि अब यूपी में यानी उत्तर प्रदेश में सदस्यता अभियान चलाना है। पार्टी की ओर से बताया गया कि निवर्तमान प्रदेश अध्यक्ष अनूप पटेल के सुझावों पर ही राष्ट्रीय अध्यक्ष lalan singh ने पार्टी के वरीय प्रदेश उपाध्यक्ष और संगठन प्रभारी सत्येंद्र पटेल को संयोजक नियुक्त किया है। जनता दल यूनाइटेड की ओर से बताया गया कि अगले तीन महीने के भीतर उत्तर प्रदेश में पांच लाख सदस्य बनाने का जो अभियान है वो चलाया जाएगा। तो कहीं ना कहीं बिहार की ये दोनों राजनीतिक पार्टी और दूसरी पार्टी जो है upendra kushwaha राष्ट्रीय लोक जनता दल के ये जो पार्टी है, इसका तो जन्म ही जनता दल यूनाइटेड के विरोध में हुआ है। वो पूरा प्रकरण हमने देखा है। बीते दो महीने में ये घटना बिहार में घटा है कि upendra kushwaha बागी होते हैं और एक नई पार्टी का निर्माण कर लेते हैं, खुद इस पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष बन जाते हैं और उसके बाद बिहार में nitish kumar के खिलाफ विरासत बचाओ नमन यात्रा का दौरा भी शुरू कर देते हैं। पहला चरण उसका पूरा भी हो चुका है और दूसरा चरण होने जा रहा है। तो कहीं ना कहीं, और इसके साथ ही साथ यह भी हमने देखा है कि कई इलाकों में जहां पर upendra kushwaha पहुंचे हैं, गए हैं, वहां पर स्थितियां ऐसी रही हैं कि जेडीयू के कितने ही कार्यकर्ता, प्रखंड स्तर के नेता रालोसपा माफ कीजिएगा रालोजद के आ, मेंबर बने हैं, उसकी सदस्यता उन्होंने ली है। तो कहीं ना कहीं जेडीयू को बड़ा नुकसान upendra kushwaha पहुंचा रहे हैं और अब सीधी लड़ाई लड़ने के मूड में राष्ट्रीय अध्यक्ष lalan singh भी आ चुके हैं। देखने वाली बात यह होगी कि निकट भविष्य में कितने सार्थक रूप से जो जो सदस्यता अभियान है जदयू का वो यूपी में कारगर होता है और upendra kushwaha कितना अपना जो पैठ है वो बिहार की राजनीति में अपनी पार्टी राष्ट्रीय लोक जनता दल का बना पाते हैं। फिलहाल इस चर्चा में इतना ही, आप बने रहिए The Bihar Top के साथ। मेरा नाम उदीप तारन है, बहुत बहुत शुक्रिया।